Everyone, welcome to my channel. आज हम करेंगे committees of the Constituent Assembly. कल किया था मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशंस, तो Constituent Assembly की स्ट्रेंथ क्या थी, ये सारी चीजें कर लिया था। अगर आप में से किसी ने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो वो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। ये सेकंड क्लास है पॉलिटी की, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या है, अगर आप में से किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब कर ले ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और अपने फ्रेंड्स को भी लिंक शेयर करें। तो चलिए कमिटी और प्रेसिडेंट, Constituent Assembly में कौन-कौन सी कमिटीज थी और उसके प्रेसिडेंट कौन थे ये पढ़ेंगे। तो ये देखिए यहाँ से क्या होता है कि एक क्वेश्चन जो है डायरेक्ट एमसीक्यूज में बन जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है। स्टीयरिंग कमिटीज, ऑल कमिटीज में steering committees most of the important committees थी, तो इनको आपको याद रखना है। इनके प्रेसिडेंट कौन थे? Doctor Rajendra Prasad. Union power committee और यूनियन कॉन्स्टिट्यूशंस कमेटी, आपको यूनियन वर्ड आए तो आप समझ लेना कि यूनियन वर्ड that means कि पीएम से रिलेटेड, और कौन से पीएम, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर। नेक्स्ट है आपका ड्राफ्टिंग कमेटी। ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ड्राफ्टिंग कमेटी के बारे में डिटेल्स में हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। नेक्स्ट है प्रोविंशियल पावर कमेटी। अब प्रोविंशियल पावर कमेटी के हेड कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब ये जो थे ये most of the important committees थे। अब कुछ अदर्स कमेटी भी थे, देखते हैं कौन कौन से कमिटीज थी। तो स्टेट कमेटी, स्टेट कमेटी जो थी for negotiating with the state, state से नेगोशिएट करने के लिए कमेटी थी। इनके हेड कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है फंडामेंटल राइट सब कमेटी, कुछ सब कमेटी भी, कमिटीज भी थे। इनके हेड कौन थे? तो जेबी कृपलानी। नेक्स्ट थे माइनॉरिटी सब कमेटी, इनके हेड कौन थे? तो एच सी मुखर्जी। नेक्स्ट है रूल्स ऑफ प्रोसीजर कमेटी, इनके हेड डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। और नेक्स्ट है advisory committee on F fundamental right, minorities and tribals and excluded areas, इनके हेड कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। I hope कि आपको समझ में आया होगा। मैं इतने शॉर्ट वीडियोज में इतनी चीजें आपके लिए कवर करती हूँ और ये चीजें जो है आपका डायरेक्ट यहाँ से एक क्वेश्चन बन जाते हैं एग्जाम में, तो आपको याद रखना बहुत जरूरी है। तो चलिए वीडियो कंटेंट अगर आपको अच्छे लगे हो तो आप लाइक करना नहीं भूले। नेक्स्ट क्लासेस कल करते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।